मेरी बातें ध्यान से सुनिएगा, अगर फुल मार्क्स अगर आपको टैक्सेशन में चाहिए तो। सबसे पहली बात, वीडियो को देखिएगा, देन नोट्स को रीड आउट कीजिएगा। नोट्स का पीडीएफ ले लीजिएगा, इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी पढ़ने के लिए। सेकेंड थिंग, जब आप पढ़ेंगे तो वीडियो देखने के बाद जब आप पढ़ेंगे तो आपको प्रॉपर रिकॉल आएगा। सारी अमेंडमेंट मैं इसके अंदर कवर्ड अप कर चुका हूँ आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही साथ सर, क्वेश्चन बैंक अगर आपको करना हो तो एक INCOME TAX का मास्टर ब्लास्टर है, वेबसाइट का लिंक यहाँ पे गिवन है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो के, वहाँ से जाके आप बाय कर सकते हैं। हार्ड बुक आपके घर पे आ जाएगी, उसमें आपके सारे लेटेस्ट स्टडी मैट के क्वेश्चंस और पास्ट ईयर जो भी हैं कवर अप हैं। उससे बाहर icai आपसे पूछेगा नहीं, क्योंकि मैक्सिमम जितनी भी एडजस्टमेंट है मैं कवर अप कर चुका हूँ। तो ये अभी फ़िलहाल मैं INCOME TAX की सीरीज़ चला रहा हूँ आपके लिए स्पेशली, और ये जो सीरीज़ है ये आपकी रिवीजन सीरीज़ है। प्लस एक होती है मस्ट लिस्ट INCOME TAX की, तो वो भी मैं आपको दे दूंगा जैसे ये कोर्स खत्म होगा उसके बाद। अगर आपको मास्टर ब्लास्टर चाहिए, मास्टर ब्लास्टर और मस्ट लिस्ट में अंतर है कि मस्ट लिस्ट में हर चैप्टर के चार से पाँच क्वेश्चन होते हैं और मास्टर ब्लास्टर में जितने भी क्वेश्चन हो सकते हैं, all variety, all types of questions covered in a master blaster. तो अगर आपको वो चाहिए होगा तो आप वो वेबसाइट से ले सकते हैं। और अगर आपको पीडीएफ रिवीजन नोट्स चाहिए होंगे जो मैं आपको वीडियो के दौरान सिखा रहा हूँ, तो वो भी जो मैंने फुल लेक्चर सिखाए हैं उसी में से मैंने पार्ट्स को स्प्लिट करके एक सिंगल पार्ट बना के मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, क्योंकि क्लास में तो मल्टीपल रिवीजन चल रहे होते हैं, तो जो लास्ट रिवीजन होता है मैं उसको क्लब करके आपके लिए ये जो वीडियो है वो डेडिकेटेड प्रोवाइड कर रहा हूँ। कुछ चीज़ें हो सकती है जो वीडियो में मैं सिखाऊँ और नोट्स में ना हो, क्योंकि नोट्स हैं रिवीजन पर्पज़ के लिए और जो वीडियो में मैंने पढ़ाया है वो वो सारी चीज़ें हैं जो मैं क्लास के अंदर डीपली सिखाता हूँ। तो डीपली हम नहीं जा पाएंगे क्योंकि हमें टाइम रिस्ट्रिक्टेड में कम पीरियड में ज़्यादा पढ़ना है, लेकिन पूरा एग्जाम ओरिएंटेड ज़रूर पढ़ लेंगे with in a few minutes. तो अभी जो भी आप सीरीज़ देखेंगे, अगर आपको कोई पार्ट ना मिले तो आप परेशान मत होना। प्लेलिस्ट मैं एक बना रहा हूँ INCOME TAX MAY 21 और NOV 21 की प्लेलिस्ट, उसमें INCOME TAX के सारे रिवीजन वीडियोस आपको मिल जाएंगे। और नोट्स के लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना होगा। अगर आपका कोई डाउट रह जाता है या फिर ऐसी कोई बात जैसे आपको कोई दिक्कत आती है तो आप 9354719404 पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, वो भी व्हाट्सएप पे। ओके, थैंक यू, इतना ही बताना है। अब हम रिवीजन स्टार्ट करते हैं। Income under the head CAPIAL GAIN। सबसे पहले आता है सेक्शन 45 सबसेक्शन 1, ये पूछता है कि CAPIAL GAIN क्यों लगता है। तो ये कहता है भैया CAPIAL GAIN लगने के लिए दो चीज़ें आपको ध्यान देनी है। चार्जिंग सेक्शन बोलता है, सबसे पहली बात कैपिटल असेट होना चाहिए, उसके बाद ट्रांसफर होना चाहिए, और जिस साल में ट्रांसफर होगा उस साल में CAPIAL GAIN कैलकुलेट किया जाता है, ये हमारा चार्जिंग सेक्शन में बोलता है। इसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो हमने सीखा कि CAPIAL GAIN जो होता है दो टाइप का होता है, एक शॉर्ट टर्म CAPIAL GAIN होता है, एक लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN होता है। शॉर्ट टर्म CAPIAL GAIN जो कैलकुलेट करते हैं वो हम करते हैं शॉर्ट टर्म कैपिटल असेट के ऊपर, और लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN जो कैलकुलेट करते हैं वो हम करते हैं लॉन्ग टर्म कैपिटल असेट के ऊपर।
माइंड में सबसे पहले ये फिक्स कर लो, long term capital asset, long term capital gain, short term capital asset, short term capital gain. हमने अब तक ये सीखा। उसके बाद हमने कहा कि भैया long term and short term जो आप असेट बोल रहे हो कैसे डिसाइड होता है, तो ये होता है पीरियड ऑफ होल्डिंग। आपने असेट को कितने साल तक होल्ड करके रखा, देखो पीरियड ऑफ होल्डिंग, ऐसे करो पीरियड ऑफ होल्डिंग, जितने साल आपने होल्ड करके रखा है, जितने पीरियड आपने होल्ड करके रखा है, उसके बेसिस पे डिसाइड होगा कि लॉन्ग टर्म है शॉर्ट टर्म है। फिर मैंने आपको कुछ चीज़ें बताई, जैसे हमने पार्ट ए पढ़ा, any security which is listed in a stock exchange. उसके बाद हमने बात किया यूटीआई का, फिर unit of a equity oriented mutual fund, उसके बाद जीरो कूपन बॉन्ड। हमने कहा कि ये कैटेगरी अगर आपने वन ईयर तक होल्ड की है तो ये लॉन्ग टर्म हो जाएगा, वन ईयर तक होल्ड नहीं की है तो ये शॉर्ट टर्म हो जाएगा। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट कैटेगरी आती है, वो है इमूवेबल प्रॉपर्टी की और अनलिस्टेड कंपनी के शेयर की। इसको आपको दो साल तक होल्ड करना है, दो साल तक होल्ड किया तो बोलो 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 बोलो, दो साल तक अगर आपने होल्ड किया तो ये लॉन्ग टर्म हो जाएगा, दो साल तक होल्ड नहीं किया तो ये शॉर्ट टर्म हो जाएगा। इसके बाद आ गया कोई भी अदर कैटेगरी जो इन दोनों कैटेगरी में नहीं है, इसको तीन साल तक होल्ड करना है, तीन साल तक होल्ड किया तो लॉन्ग टर्म, नहीं किया तो शॉर्ट टर्म। यहाँ तक पढ़ने के बाद एक क्वेश्चन आया जो मैंने आपके लिए रखा कि भैया short term and long term क्यों क्लासीफाई करते हैं। तो short term and long term इसलिए क्लासीफाई करते हैं क्योंकि शॉर्ट टर्म में इंडेक्सेशन नहीं मिलता, लॉन्ग टर्म में इंडेक्सेशन मिलता है। इंडेक्सेशन मिलने से हमारा CAPIAL GAIN रिड्यूस हो जाता है और इंडेक्सेशन ना मिलने से CAPIAL GAIN ज़्यादा देना पड़ता है गवर्नमेंट को, ठीक है, मतलब टैक्स ज़्यादा देना पड़ता है। इसके बाद हमने सीखा मीनिंग ऑफ सर्टेन टर्म्स। तो सबसे पहले हमने बात किया कैपिटल असेट क्या है, तो हर असेट कैपिटल असेट है। पहले क्या कहते हैं, हर असेट कैपिटल असेट है। बोलो मेरे साथ, हर असेट कैपिटल असेट है, चाहे टेंजिबल हो, इंटेंजिबल हो, मूवेबल हो या इमूवेबल हो। फिर इसने कहा कि साथ में ही इसने बोला held by the assessee, assessee ने हेल्ड कर रखी हो। इसके बाद वो एक चीज और ऐड करता है, whether connected in a business और नॉट, कि हो सकता है वो बिजनेस की असेट हो या फिर आपके घर की असेट हो, कोई भी असेट हो, हम कैपिटल असेट से मानते हैं। फिर इसने कहा कि हम कुछ चीज़ों को कैपिटल असेट नहीं मानते, ठीक है। तो इसने कहा कि बट एक्सक्लूड, तो इसने चार कैटेगरी को एक्सक्लूड कर दिया। पहले स्टॉक एंड ट्रेड जो आप बिजनेस में यूज करते हैं, दूसरी चीज इसने कहा कि एनी पर्सनल मूवेबल एसेट, तीसरा इसने कहा rural agriculture land in India, third इसने कहा कि आपके जो बॉन्ड है गोल्ड डिपॉजिट बॉन्ड 1999, फिर आपने इसने कहा कोई भी सर्टिफिकेट आपका मोनेटाइजेशन स्कीम के अंदर, इसको हम कैपिटल असेट नहीं मानते हैं, यानी इस पे CAPIAL GAIN नहीं लगेगा। फिर मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट सिखाया, पहले तो मैंने बोला चलो मेरे घर से बाहर जाओ, फिर मैंने कहा अरे सर आप हैं, आइए आइए आइए। तो अब कह रहा है कि पर्सनल में से तो हटा दो, पर्सनल इफेक्ट वाले में से, लेकिन फिर छह चीज़ों को इसने कहा वापस आ जाओ कैपिटल असेट के अंदर। कौन है वो चीज़ चीज़ें, तो वो छह चीज़ें ये है, ये चीज़ें कैपिटल असेट मानी जाती हैं। पहले ज्वेलरी हो गया, ड्राइंग्स हो गया, पेंटिंग हो गया, स्कल्पचर हो गया, आर्कोलॉजिकल कलेक्शन हो गया, any other work of art हो गया, और मेरे साइड से कुछ छूट गया नहीं सर, मैंने सारे बोल दिए, ठीक है। तो ये हमारी कैपिटल असेट का पार्ट माना जाता है। फिर हमने दो चीज़ें सीखी कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने अगर कोई सिक्योरिटी हेल्ड की है तो उसे कैपिटल असेट माना जाता है। उसके बाद यूटेंसिल्स में मैंने आपको कहा केस स्टडी मैंने आपको बताई थी, दो केसेस के नाम बताए थे, मैंने कहा था उसे भूल जाओ, लेकिन मेन क्रक्स याद रखो, सिल्वर के हैं तो कैपिटल असेट नहीं मानेंगे, गोल्ड के हैं यूटेंसिल्स तो उसे कैपिटल असेट मानेंगे। एमसीक्यू में पूछा जा सकता है केस स्टडी में नहीं आएगा।
इसके बाद एग्रीकल्चर लैंड, अगर एग्रीकल्चर लैंड आपकी अर्बन है तो कैपिटल असेट है, रूरल है तो दो कैटेगरी है, आउटसाइड इंडिया है तो कैपिटल असेट है, इनसाइड इंडिया है मतलब भारत की ही लैंड है तो इसे कैपिटल असेट नहीं मानेंगे। लेकिन तीन कंडीशंस और सेटिस्फाई करनी पड़ेगी, दो किलोमीटर, छः किलोमीटर और आठ किलोमीटर। अगर आप शहरी क्षेत्र के दो किलोमीटर के रेंज में आते हैं और वहाँ की पॉपुलेशन टेन थाउजेंड है, अगर आप शहरी क्षेत्र के छः किलोमीटर के रेंज में आते हैं वहाँ की पॉपुलेशन वन लाख है, अगर आप शहरी क्षेत्र के आठ किलोमीटर में आते हैं और वहाँ की पॉपुलेशन अगर एक लाख है तो भैया आपके असेट को कैपिटल असेट मान लिया जाएगा। अगर ये पॉपुलेशन या फिर डिस्टेंस ज़्यादा है, डिस्टेंस मतलब आठ की जगह दस है तो एक लाख है, तो उसने कहा क्या कहा था, शहरी क्षेत्र के आठ किलोमीटर के अंदर। अगर डिस्टेंस ज़्यादा हो गया या पॉपुलेशन कम हो गई तो नहीं होगा। अगर इनमें से कोई, सॉरी ऑन my side, अगर इनमें से कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई तो वो कैपिटल असेट नहीं माना जाता, ठीक है। इसके बाद है ट्रांसफ़र। तो ट्रांसफ़र में जब हम पढ़ते हैं तो हमारे पास टू सबसेक्शन फोर्टी सेवन है हमारे पास। ये कहता है sale, exchange, relinquishment, extinguishment, conversion of stock in trade, capital asset को स्टॉक इन ट्रेड में आपने कर दिया, या कंपलसरी एक्विजिशन ऑफ असेट हो गया, या फिर आपके पास कोई भी शेयर है, share transfer of cooperative society हो गया, या फिर redemption of zero coupon bond हो गया, ठीक है, या फिर इसने और कुछ छोड़ा मैंने, हाँ, allowing possession of immovable property. इनमें से कोई भी केसेस है, सभी केसेस को आपके ट्रांसफर की कैटेगरी में रखा गया है। तो मैंने एक बार सारी चीज़ें बोल दी, दोबारा से आप भी बोल दो। Sale, exchange, relinquishment, extinguishment, conversion of capital asset into stock in trade, compulsory acquisition of a land, and और उसने क्या बोला था, uh, एक चीज़ और बोली, allowing possession of immovable property, और उसके बाद इसने कहा सोसाइटी का कोई भी शेयर है या फिर redemption of zero coupon bond है, इन सभी को आपके ट्रांसफर की कैटेगरी में रखा जाता है। इसके बाद हमने बात किया सेक्शन 48। सेक्शन 48 जो है वो बोलता है कि भैया शॉर्ट टर्म CAPITAL GAIN कैसे कैलकुलेट करते हैं, लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो शॉर्ट टर्म CAPITAL GAIN अगर आप कैलकुलेट करते हो तो full value of consideration minus cost of acquisition minus cost of index minus selling expense, आ गया आपका शॉर्ट टर्म CAPITAL GAIN. और लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN के लिए आप क्या करते हो, लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN के लिए आपको इंडेक्सेशन यहाँ पे लगाना होता है। तो इंडेक्सेशन मतलब full value of consideration minus cost of acquisition नहीं, इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। ये लॉजिक ये कहता है कि भैया वो वैल्यू जो आप बता रहे हो वो है पहले पुराने साल की, उसको आज की वैल्यू में, आज के टर्म में अगर हम खरीदने जाते हैं तो ये कॉस्ट हमें नहीं पड़ती, इसलिए हम उसको इंडेक्स करते हैं, आज की प्रेजेंट वैल्यू पे लाते हैं। तो डिवाइड करते हैं बेस ईयर से जब से आपने खरीदा और मल्टीप्लाई करते हैं उस साल में जिस समय आपने ट्रांसफर किया। सेम कंस्ट्रक्शन का आता है इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट। वो कहता है कि यही इंप्रूवमेंट आपने दस साल पहले कराई थी तो शायद एक लाख की थी, लेकिन वही इंप्रूवमेंट आज कराओगे तो इतनी की नहीं पड़ेगी, महंगी पड़ेगी। तो इसलिए जिस साल में इंप्रूवमेंट हुआ, कंस्ट्रक्शन हुआ, इससे हम डिवाइड करते हैं, मल्टीप्लाई में आज का साल जिस साल ट्रांसफर हो रहे हैं वो मल्टीप्लाई कर देते हैं। इसके बाद हमारे पास आता है सेलिंग एक्सपेंस लेस कर दिया और हमारा आ गया लॉन्ग टर्म CAPITAL GAIN. इसके बाद हमने इंडेक्सेशन के रेट्स देखे थे, मैंने कहा था दो इंडेक्सेशन के रेट्स याद रखना, एक तो two thousand one two that is hundred और दूसरा मैंने कहा था आज का याद रखना थ्री जीरो वन। इतने से आपका क्वेश्चन हो जाएगा और बाकी जो है वो एग्जामिनर खुद एग्जाम में देता है, ठीक है। इसके बाद है assets purchased बिफोर फर्स्ट अप्रैल 2001। तो इसमें एक चीज़ तो याद रखनी है, सबसे बड़ी चीज़, कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट जो होता है 2001 से पहले वाला, वो आपको नील लेना है, उसको नहीं लेना है, क्योंकि वो ऑलरेडी फेयर मार्केट वैल्यू में कवर्ड अप होता है। फिर हमने कहा कि अगर 1990, एक हमने क्वेश्चन में किया था, 1990 की वैल्यू अगर ज़्यादा है, यानी 2001 से पहले की वैल्यू ज़्यादा है और fair market value of first April 2001 है जो है वो कम है, तो विच एवर जो हायर होता है वो हम चूज करते हैं। अगर फर्स्ट अप्रैल 2001 की वैल्यू ज़्यादा है तभी हम लेंगे, अगर वो कम है तो हम नहीं लेंगे, तो हम ओरिजिनल कॉस्ट को ही ले लेते हैं, यानी विच एवर इज हायर का फॉर्मूला हम फॉलो यहाँ पे करते हैं। इसके बाद आगे बढ़े हम, क्वेश्चन हमने देखा था इंप्रूवमेंट कॉस्ट निल लेते हैं, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था। इसके बाद एक्सेप्शन ऑफ सेक्शन 45 सबसेक्शन 1, ये बड़ा मजेदार टॉपिक है और ये ये कहता है कि देखो जब आपने चार्जिंग सेक्शन पढ़ा तो आपने बस इतना सा पढ़ा हमारे साथ कि जिस साल में ट्रांसफर होगा उस साल में CAPIAL GAIN देना पड़ेगा, लेकिन आपके साथ कुछ एक्सेप्शन बताने जा रहे हैं। वो जो एक्सेप्शन है, ध्यान सुनेगा, वो जो एक्सेप्शन है उसमें CAPIAL GAIN ऐसे कैलकुलेट नहीं होता। सबसे पहला एक्सेप्शन 45(1A कहता है CAPIAL GAIN in case of insurance claim. Insurance claim में वो ये कह रहा है कि आपकी एसेट जो है डिस्ट्रॉय हो गई फायर के थ्रू या फिर नेचुरल कैलेमिटीज के थ्रू, कुछ भी हो गया, घटना घटी गंभीर और आपकी एसेट हो गई डिस्ट्रॉय, और asset should be capital asset. दो चीज़ें हो सकती है, इंश्योरेंस कंपनी पैसा दे, इंश्योरेंस कंपनी पैसा ना दे। अगर इंश्योरेंस कंपनी पैसा देती है तभी CAPIAL GAIN कैलकुलेट करोगे, और अगर इंश्योरेंस कंपनी पैसा नहीं देती है, ध्यान सुनेगा, अगर इंश्योरेंस कंपनी पैसा नहीं देती है तो आप CAPIAL GAIN कंप्लीट कंप्यूट नहीं करोगे। ये वाली चीज़ आपको दिमाग में रखनी है। और क्वेश्चन है CAPIAL GAIN कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो नॉर्मल मैनर में जैसे होता है वैसे कैलकुलेट करेंगे, प्लस उस साल में कैलकुलेट करेंगे जिस साल में आपको इंश्योरेंस क्लेम मिलेगा। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और इसके बाद हमने एक एग्जाम्पल देखा था, बस इतना सा टॉपिक है, यहाँ पे खत्म हो जाता है। इसमें इतना याद रखना है, नॉर्मल जो था 45(1 वो हमें ये सिखाता है, क्या सिखाता है कि भैया जिस साल ट्रांसफर हुआ उस साल कैपिटल एसेट पे आप CAPIAL GAIN निकाल लो। लेकिन एक्सेप्शन क्या कहता है, 45(1 एक्सेप्शन है, वो कहता है कि जिस साल इंश्योरेंस क्लेम से पैसा मिलेगा, ध्यान सुनेगा, जिस साल इंश्योरेंस क्लेम से पैसा मिलेगा उस साल CAPIAL GAIN कैलकुलेट करोगे, ठीक है, क्योंकि जो आग लगी एसेट में उसी दिन उसको ट्रांसफर मान लिया जाएगा, समझो आप मेरी बात। लेकिन उस साल आप CAPIAL GAIN निकाल ही नहीं सकते, आपके पास तो पैसा ही नहीं है, तो CAPIAL GAIN उस साल निकालोगे जिस साल इंश्योरेंस कंपनी से पैसा मिलेगा। ओके, इसके बाद 45(2 CAPIAL GAIN case of conversion of stock in trade, ये कहता है कि मान लो कोई भी एसएससी है, उसने कोई शॉप खोल लिया, बिजनेस स्टार्ट कर दिया, उसने अपनी कैपिटल एसेट को, लेट सपोज ज्वेलरी का एग्जांपल हमने किया था, ज्वेलरी उठा के उसने बिजनेस में लगा दी। तो सबसे पहली बात, पीरियड ऑफ होल्डिंग कब तक का होगा, तो पीरियड ऑफ होल्डिंग होगा डेट ऑफ द कन्वर्जन तक। CAPIAL GAIN में डेट ऑफ कन्वर्जन को ही आप लोगे, ठीक है। ट्रांसफर डेट जैसे ना, असेट्स ट्रांसफर किस साल हुई, तो असेट्स ट्रांसफर हुई कन्वर्जन वाली डेट पे, और उस दिन की जो फेयर मार्केट वैल्यू होगी आप उसे कंसिडर करोगे। तो जो फेयर मार्केट वैल्यू आप कंसीडर कर रहे हो यहाँ पे, वो आपका फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आ जाएगा, माइनस आप कर दोगे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और डिवाइड कर दोगे जिस साल आपने लिया था मल्टीप्लाई कर दोगे जिस साल आपका ट्रांसफर हुआ यानी कन्वर्जन हुआ उस साल। ये हो गया CAPIAL GAIN का ट्रीटमेंट। और इसी के साथ बिजनेस में जब आप करोगे तो जो भी सेल वैल्यू होगी वो आप ले लोगे, माइनस मार्केट वैल्यू क्या थी कन्वर्जन की डेट पे, वो आपकी कॉस्ट हो जाएगी बिजनेस के एंगल से, और इसमें प्रॉफिट और लॉस इन अ बिजनेस जो है वो आ जाता है। सबसे बड़ी चीज़ इसमें जो हाईलाइट हमने की थी रेड कलर से कि जब जब असेट बिकेगी तब तक हमें ये करना पड़ेगा। हो सकता है अब वो असेट एक ही बार में बिक जाए, हो सकता है प्रोपोर्शनल बेसिस बिके, हमने दो बार में उस असेट्स को सेल किया था। सेकंड थिंग, यहाँ पे एक चीज़ और ऐड करनी है कि CAPIAL GAIN किस साल कंप्यूट करोगे, तो कन्वर्जन की डेट लेनी है वो तो याद रखना, लेकिन कैलकुलेट उस साल होगी, कैलकुलेट उस साल होगी, CAPIAL GAIN कंप्यूट उस साल होगा। ध्यान सुनेगा, CAPIAL GAIN कंप्यूट उस साल होगा जिस साल में वो असेट सेल होगी। ये वाला इसमें बेस्ट टॉपिक है जो याद रखना है। इसके बाद हमने एक प्यारा सा क्वेश्चन किया था, ये मैंने आपको करके भी दिखाया था। इसके बाद 45(2 में मैंने आपको दो चीज़ें समझा दी थी। फिर फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन लेना है, date of the conversion, cost of acquisition less कर दोगे, short term capital gain, long term capital gain आ जाएगा। और पीजीबीपी के अंदर sale price of stock in trade minus full, uh, fair market value of the assets on the date of the conversion, profit loss in a business आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नोट जो है first and second, fair market value में यहाँ पे एक वैल्यू वो देता है that is date of conversion. तो डेट ऑफ कन्वर्जन जो है हमारे लिए फेयर मार्केट वैल्यू उस दिन की रिलेवेंट है, लेकिन अगर क्वेश्चन ने कहा बुक्स ऑफ अकाउंट, तो बुक्स अकाउंट की वैल्यू यहाँ पे कंसीडर नहीं करते। अगर क्वेश्चन में दोनों दे रखा है तो बुक्स ऑफ अकाउंट की वैल्यू को इग्नोर करना है, फेयर मार्केट वैल्यू को कंसीडर करना है। फिर यहाँ पे 45(3 आया, मैंने कहा ये एक्सेप्शन के केस में नहीं आता, ध्यान सुनेगा ये एक्सेप्शन के केस में नहीं आता, लेकिन ये सेक्शन लिस्ट में आता है, इसलिए मैंने इसको लिखवा दिया है। ठीक है, इसमें क्या हुआ कि CAPIAL GAIN जो है ट्रांसफर हो रहा है, एक पर्सन जो है किसी भी फर्म के अंदर एओपी या बीओआई के अंदर मेंबर बनने के लिए अपनी एसेट ट्रांसफर कर रहा है, तो उस दिन की उस दिन की इन्होंने क्या amount recording in the books of account, तो यहाँ पे फेयर मार्केट वैल्यू को कंसिडर नहीं करना है, लेकिन जिस दिन वो ट्रांसफर कर रहा है अपनी एसेट को उस दिन आपको CAPIAL GAIN कैलकुलेट करना है। यहाँ पे ये चीज़ आपको देखनी होगी। सेम इसी का एक जुड़वा भाई आ गया। जुड़वा भाई ने क्या किया कि एक फर्म है एओपी या बीओआई, ये अपनी एसेट को ट्रांसफर कर रहा है पार्टनर को, तो टैक्स भरेगा फर्म एओपी बीओआई, वो टैक्स भरेंगे, और वहां पे बोला गया फेयर मार्केट वैल्यू को ही आप कंसिडर करोगे। ये छोटी सी दो बातें, ये एक्सेप्शन में नहीं आती, सेक्शन की लिस्ट में आती है 45(3 और 4, इसलिए मैंने एक साथ इसे करा दिया। अदरवाइज एक्सेप्शन में शुरू के दो पॉइंट थे, एक इंश्योरेंस क्लेम, दूसरा conversion of capital asset into stock in trade. ये आपके एक्सेप्शन के दो पॉइंट है, दो और है वो मैं बताने जा रहा हूँ। ये बीच के जो दो पॉइंट है ये सेक्शन की लिस्ट में आते हैं, इसलिए मैंने बता दिया। इसके बाद है compensation on compulsory acquisition under any law. ये बड़ा प्यारा सा कॉन्सेप्ट है। इसमें मैंने कहा कि गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स होते हैं, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं, उन्हें डैम्स बनाने होते हैं, रोड्स बनाने होते हैं, ब्रिजेस बनाने होते हैं, बहुत सारी जो भी चीज़ उन्हें लगती है वो बनाते हैं। तो मान लो अगर उनकी कंस्ट्रक्शन के दौरान, उनके प्रोजेक्ट के दौरान अगर आपका घर बीच में आ जाता है तो वो उस घर को या उस जगह को कंपलसरी एक्वायर कर लेते हैं। तो इस केस में ये है कि भैया ट्रांसफर तो उसी साल मानना चाहिए जिस समय कंपलसरी एक्विजिशन हो गया, लेकिन आपको टैक्स उस साल देना है जिस समय गवर्नमेंट आपको पैसा देगी। तो अब यहाँ पे दो चीजें आ जाती है, एक है नॉर्मल पैसा, एक है इनहेंस पैसा। नॉर्मल पैसा जो पहली बार गवर्नमेंट ने बता दिया कि भैया तुम्हारी जमीन के बदले में तुम्हें 20 लाख रुपए मिलेंगे, ये नॉर्मल पैसा हो गया। अब इस 20 लाख में से पहली इंस्टॉलमेंट जब मिलेगी, ध्यान से सुनेगा, पहली इंस्टॉलमेंट जब मिलेगी उसी समय पूरे अमाउंट पे आपको टैक्सेशन भरना पड़ेगा।
यहाँ तक क्लियर? ओके। अब एक होता है इनहेंस कंपनसेशन। सर बाकी बार जब पैसा मिलेगा 20 लाख में से तो क्या उस समय टैक्स लगेगा? जी उस समय नहीं लगेगा, क्योंकि ऑलरेडी गवर्नमेंट एक बार आपसे टैक्स ले चुकी है। Okay, now enhance compensation. Enhance compensation क्या है कि जी 20 लाख दे दिया, बाद में हमें पता चला यार ये तो करोड़ों की जमीन थी, करोड़ों की जमीन के सिर्फ 20 लाख, ऐसा कैसे? अब हम धरने में बैठ गए, हमारी मांगे पूरी करो, पूरी करो भाई पूरी करो। अब गवर्नमेंट ने कहा भैया क्या हो गया। अब यहाँ पे भी दो केसेस होते हैं। यहाँ पे पहला केस ये सुने, मान लीजिए गवर्नमेंट ने बोल दिया ठीक है हम 20 लाख की जगह तुम्हें 50 लाख दे देंगे, 30 लाख एक्स्ट्रा दे देंगे, तो इनहेंस कंपनसेशन में उन्होंने हमें 5 लाख दे दिया, तो 5 लाख मिला तो पूरा टैक्स नहीं लगाते इस केस में। इनहेंस कंपनसेशन जैसे जैसे मिलता है वैसे वैसे उस पर टैक्स लगाया जाता है। एक बार दोबारा से, इनहेंस कंपनसेशन जैसे जैसे मिलता है वैसे वैसे टैक्स लगाया जाता है, एक सिंगल इंस्टॉलमेंट पे टैक्स नहीं लगता है। जबकि जो इनिशियल कंपनसेशन था वो पहली इंस्टॉलमेंट, पहली बार पहला पैसा मिला उसी समय पूरे पे टैक्स देना पड़ता है। ये मैंने आपको बता दिया। फिर एक चीज़ और इसमें हमने देखी नोट के through income from other source के अंदर कई बार गवर्नमेंट इंटरेस्ट भी पे करती है क्योंकि वो लेट पैसा दे रही है, तो अगर वो इंटरेस्ट हमें मिलता है तो सेक्शन 57 में उसकी हमें 50% डिडक्शन मिलती है और जो बचा हुआ पैसा होगा वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में टैक्सेबल होता है। ये मैंने आपको सिखाया था। फिर एक चीज़ और सिखाई थी कि इनहेंस कंपनसेशन के दौरान क्या होता है कि गवर्नमेंट कहते हैं कि यार अमाउंट डिसाइड करने में हमें 2 महीने 4 महीने लगेंगे, 1 साल लगेंगे, तब तक तुम हमसे 2 लाख 3 लाख रुपए जो है वो ले लो। तो जब गवर्नमेंट 2 लाख 3 लाख इनहेंस कंपनसेशन के समय दे रही है, अभी फाइनल ऑर्डर डिक्लेयर नहीं हुआ है, तो उस पैसे पे गवर्नमेंट हमसे टैक्स नहीं लेती है। जब वो फाइनल ऑर्डर डिक्लेयर कर देती है तब जो पैसा मिलता है तब हमें उस पर टैक्स देना होता है। ये चीज़ मैंने आपको समझा दी। वो पोर्शन वैसे सीए फाइनल का था जो मैंने अभी बताया। एक सीए फाइनल का और पोर्शन आता है कि मान लो इनहेंस कंपनसेशन हम 20 लाख के बाद जगह 50 करवाने गए, गवर्नमेंट ने 20 से 15 कर दिया। इस केस में रिवर्स कैलकुलेशन होती है। ये आपके सिलेबस में आपको नहीं सीखना है, ये सीए फाइनल का टॉपिक है, मैंने आपको जस्ट इन्फॉर्म कर दिया, दैट्स इट. इसी के साथ 45(5 जो है खत्म होता है। और इसमें हमने कहा कि इनिशियल कंपनसेशन में फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आप लेते हैं, सीओए और मतलब cost of acquisition index, cost of acquisition, cost of improvement index, cost of improvement जो भी होगा आप लेस कर देंगे, आपका long term short term capital gain जो है वो आ जाएगा। इनहेंस कंपनसेशन में आप कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट नहीं लेते। क्यों नहीं लेते? क्योंकि एक चीज़ जो ऑलरेडी एक बार कंसिडर हो गई है आप उसको बार बार कंसिडर नहीं कर सकते, लेकिन हाँ कोई लिटिगेशन एक्सपेंस है तो आप जरूर लेस कर देंगे। फिर यही चीज़ मैंने आपको डायग्राम के थ्रू भी समझाई थी और जो भी नोट्स हैं सारे मैं आपको बता चुका हूँ। अब हमारे पास रिवीजन के लिए नेक्स्ट पॉइंट है 45(5)(a। ये क्या कहता है? ये जॉइंट डेवलपर या जॉइंट डेवलपमेंट एग्रीमेंट के बारे में बात करता है। इसमें वो कहता है कि किसी भी एसएससी के पास इंडिविजुअल या एचयूएफ, ध्यान रखना है, एमसीक्यू हो सकता है कि स्टडी हो सकती है, इंडिविजुअल एचयूएफ की ही हम बात कर रहे हैं। इंडिविजुअल एचयूएफ के पास कोई भी लैंड है या फिर बिल्डिंग या फिर बोथ है, ये अगर भाई साहब आते हैं और कहते हैं कि भैया हमें अपनी प्रॉपर्टी पे ना आप कंस्ट्रक्शन करने दो, मान लो हम 4 फ्लोर बनाएंगे रियल एस्टेट के, 2 फ्लोर आपके 2 हमारे, तो इस केस में जिस समय हमें कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिलेगा उस साल में हमें टैक्स भरना पड़ता है, ना कि in the year of agreement. Agreement क्या हुआ, ट्रांसफर हो गया, लेकिन टैक्स तब भरना पड़ेगा जिस साल में हमें कंप्लीशन सर्टिफिकेट मिलता है। एक क्वेश्चन एक और आ गया इसमें, मान लो असेसी ने सर्टिफिकेट मिलने से पहले ट्रांसफर कर दिया, अब वो टैक्स कब भरेगा? अगर सर्टिफिकेट मिलने से पहले ही असेसी ट्रांसफर कर देता है तो हम सर्टिफिकेट मिलने का वेट नहीं करेंगे, जिस साल में उसने ट्रांसफर किया उसी समय उससे हम टैक्स लगा देंगे। एक क्वेश्चन आया कि फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या है, तो शेयर जो मिला वो, कंप्लीशन सर्टिफिकेट में जो वैल्यू आ रही है वो, प्लस कैश जो भी उसे मिला वो हम ले लेते हैं। और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या मानते हैं? कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन वही मानते हैं जो कि फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आपकी मानी गई है। इसी के साथ ये टॉपिक होता है फिनिश। ठीक है, इसके बाद फिर हमने एग्जाम्पल किया था। अब एक बार आप यहाँ तक खुद से रिवाइज कर लीजिए। दोस्तों अब जो हम रिवीजन करने जा रहे हैं दिस इज सेक्शन 47 और यहाँ पे हम पढ़ने जा रहे हैं transactions not regarded as transfers, कि भैया इन जो भी हम ट्रांजेक्शन्स पढ़ने जा रहे हैं इनको हम ट्रांसफर नहीं मानेंगे। सबसे पहला प्रोविज़न ये है कि अगर कोई भी CAPIAL GAIN हम कैलकुलेट नहीं करेंगे अगर कैपिटल असेट को ट्रांसफ़र किया गया है, और कैपिटल असेट को ट्रांसफ़र किया गया है एज अ गिफ्ट, विल और इनहेरिटेंस, और जो गिफ्ट का प्रोविज़न है वो अदर सोर्स में टैक्सेबल होता है। ये है हमारा सबसे पहला पॉइंट कि इस केस में हम अपनी ट्रांजैक्शंस को ट्रांसफ़र नहीं मानेंगे। इसके बाद हमारे पास अगला प्रोविज़न आता है कि अगर हमारे पास कोई भी कैपिटल असेट है और कोई भी एचयूएफ अपने पार्टीशन के दौरान अपने कोपार्सनर को अपनी कैपिटल असेट देता है एचयूएफ, तो उसे भी हम ट्रांसफ़र नहीं मानेंगे। नेक्स्ट प्रोविज़न है अगर होल्डिंग कंपनी सब्सिडरी को, सब्सिडरी कंपनी होल्डिंग को कोई भी कैपिटल असेट ट्रांसफ़र करती है तो इसे हम ट्रांजैक्शंस को ट्रांसफ़र नहीं मानेंगे, बट कंडीशन है कि वो इंडियन कंपनी होनी चाहिए, दूसरी बात 100% सब्सिडरी में होल्डिंग होनी चाहिए। नेक्स्ट कंडीशन है हमारे पास कि कोई भी अमलगमेटिंग कंपनी, अमलगमेटेड कंपनी को कोई भी असेट ट्रांसफ़र करती है और वो अमलगमेटेड कंपनी इंडियन कंपनी है तो इस केस में ट्रांसफ़र नहीं माना जाएगा। नेक्स्ट कंडीशन ये थी कोई कभी भी डिमर्जर हो रहा है, डिमर्जर कंपनी अगर रिजल्टिंग कंपनी को कोई भी कैपिटल असेट देती है, कंडीशन यही है कि रिजल्टिंग कंपनी इंडियन कंपनी हो तो इसे ट्रांसफ़र नहीं माना जाएगा। नेक्स्ट कंडीशन है कि अगर भैया शेयर मिल रहे हैं अमलगमेटेड कंपनी से, ठीक है, शेयर मिल रहे हैं अमलगमेटेड कंपनी से और वो जो कंपनी है वो इंडियन कंपनी है तो इसे भी ट्रांसफ़र नहीं माना जाएगा। नेक्स्ट कंडीशन है कि भैया अगर रिजल्टिंग कंपनी शेयर इशू कर रही है डिमर्जर कंपनी के शेयर होल्डर को, इसे भी ट्रांसफ़र नहीं माना जाएगा। नेक्स्ट हमने पढ़ा कि अगर बॉन्ड और डिबेंचर्स हैं या फिर शेयर का कन्वर्जन हो रहा है, प्रेफरेंस शेयर का कन्वर्जन हो रहा है इक्विटी में या बॉन्ड्स और डिबेंचर्स का कन्वर्जन हो रहा है इक्विटी में, इसे हम ट्रांसफ़र नहीं मानेंगे। फिर हमने नेक्स्ट देखा redemptions by an individual of foreign gold bond issued by RBI. मतलब हिंदी में समझो, आरबीआई क्या करती है, गोल्ड कहती है गोल्ड में इन्वेस्टमेंट करने से अच्छा है गोल्ड्स के बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट करो, जब इसका रिडम्पशन होगा तो इसको ट्रांसफर नहीं माना जाएगा, तो आपको CAPIAL GAIN टैक्स नहीं देना होगा।
नेक्स्ट है कि अगर रिवर्स मॉर्टगेज के दौरान कैपिटल असेट ट्रांसफ़र की गई तो इसे भी ट्रांसफ़र नहीं माना जाता। और इलेवंथ पॉइंट यही है कि अगर icai चाहे, अगर income tax चाहे, अगर ये लॉ चाहे तो इसमें और भी ट्रांजेक्शन्स ऐड की जा सकती हैं जिसे ट्रांसफ़र नहीं माना जाएगा। Now we are coming to the section 55(1, 55(2, that is cost of improvement and cost of acquisition. 55(1 that is cost of improvement ये कहता है कि कैपिटल एक्सपेंडिचर है आपका और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है आपका। रेवेन्यू नेचर को हम कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट नहीं मानते, जैसे कोई स्मॉल माइनर रिपेयर है या फिर वाइट वॉशिंग है या फिर पेंटिंग है, इसे रेवेन्यू नेचर का है, हम इसे कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट में शामिल नहीं करते। कैपिटल एक्सपेंडिचर है in connection with the capital asset है, जैसे एडिशनल फ्लोर वगैरह बनाना, तो इसे हम कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट में शामिल करते हैं। It should be a capital expenditure. इसके बाद हमने तीन बातें पढ़ी कि भैया 1 अप्रैल 2001 से पहले का कोई खर्चा है तो हम इसे कंसिडर नहीं करेंगे, 1 अप्रैल 2001 के बाद का है तो ऑलवेज कंसिडर करेंगे। और कुछ केसेस में कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट ऑलवेज नहीं लेंगे, जैसे गुडविल के केस में, पेटेंट के केस में, राइट टू कैरी और एनी बिजनेस और प्रोफेशन, इस केस में हम कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट नहीं लेते हैं। Now 55(2 cost of acquisition. मैंने आपको अब तक ये सिखाया था कि असेट जो है अगर 1 अप्रैल 2001 से पहले की है तो उसकी कॉस्ट ऑफ असेट और fair market value whichever is higher जो होगा वो हम लेंगे। लेकिन इसमें मैंने एक नोट ऐड कराया है कि ये फेयर मार्केट वैल्यू कभी भी स्टैम्प ड्यूटी अगर गिवन है क्वेश्चन में 1 अप्रैल 2001 की तो उसे वो क्रॉस नहीं कर सकता। इसके बाद हम आगे बढ़े, हमने कहा कि 1 अप्रैल 2001 के बाद आप कोई भी असेट खरीदते हो उस पर आपने कोई भी खर्चा किया है तो वो आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मानी जाएगी। आपने कोई ओरिजिनल शेयर खरीदे हैं, राइट शेयर खरीदे हैं, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जो भी आपने पैसे दिए हैं वो आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन मानी जाएगी। अगर बोनस शेयर हैं, अगर आपको रिसीव हो रहे हैं 1 अप्रैल 2001 के बाद तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन नील मानी जाएगी। अगर वो रिसीव हुए हैं 1 अप्रैल 2001 से पहले तो cost of acquisition fair market value as on 1 April 2001 मानी जाएगी। इसके बाद हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा फिफ्थ और सिक्स पॉइंट का। इसके लिए एक एग्जाम्पल मैंने लिया था कि कंपनी एक्स वाई जेड है, ऑफर कर रही है सोना जो कि शेयर होल्डर है, उसको कहा कि भैया हमारे मार्केट की वैल्यू है शेयर की 100 रुपये की, तुम्हें 70 का दे देंगे। अब सोना अगर 70 में से खरीद लेती है तो cost of acquisition of Sona is 70 not a 100। Second case मैंने ये बनाया कि मान लो सोना ने मोना को दे दिया 80 रुपये का, तो मोना की कॉस्ट 80 रुपये होगी, 70 रुपये जो कंपनी को दिए और 10 रुपये जो सोना को उसने दिए। तो इन्हीं चीज़ों को यहाँ पे हमने लिखा, if the right to purchase share has been renounced, cost of acquisition of such right shall taken to be nil. And second point, in case of right renounce, cost shall be the amount paid to the company and to the right holder who has renounced the share. इसके बाद हमने पढ़ा कि भैया सेल्फ जनरेटेड इंटेंजिबल एसेट्स है, जैसे कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन इसकी निल होगी, जैसे गुडविल ऑफ अ बिजनेस है, इंटेंजिबल कॉस्ट निल होगी। Right to the carry और एनी बिजनेस और प्रोफेशन है, इंटेंजिबल कॉस्ट सेल्फ जनरेटेड की निल होगी। राइट टू मैन्युफैक्चर, प्रोड्यूस और प्रोसेस एनी आर्टिकल और थिंग है, अगर सेल्फ जनरेटेड है कॉस्ट निल होगी। ट्रेडमार्क सेल्फ जनरेटेड है कॉस्ट निल होगी। टेनेंसी सेल्फ जनरेटेड है कॉस्ट निल होगी। स्टेज कैरेज परमिट है सेल्फ जनरेटेड है कॉस्ट निल होगी। लूमार्स सेल्फ जनरेटेड है कॉस्ट निल होगी।
इसके बाद हमने C I T versus B C Srinivasa 1981 supreme court का एक डिसीजन सुना कि अगर आप कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन ही नहीं निकाल पा रहे हो, अगर आप कॉस्ट ऑफ इम्प्रूवमेंट ही नहीं निकाल पा रहे हो, तो आप हमें टैक्स भी नहीं लगा सकते। ये था इस केस का डिसीजन। उसके बाद 49(1 कहता है cost with reference to the certain modes of acquisition. कहता है कि 47 में आपके पापा मम्मी दादा दादी को विल और इनहेरिटेंस में आपको जो भी असेट मिली थी, सब्सिक्वेंटली अगर आप उसे सेल करने जाते हो तो आपके पापा ने जो खरीदा था वहाँ से अब तक का जो है उसका होल्डिंग पीरियड काउंट किया जाएगा, प्लस पापा ने जो खरीदा था अगर वो कॉस्ट 1 अप्रैल 2001 की है तो वो ले लो आप, और अगर कॉस्ट ऑफ, अ, अगर आपका इंप्रूवमेंट है तो पापा की कॉस्ट भी आप लोगे, और आप खुद से भी कुछ इंप्रूवमेंट कर रहे हो तो वो कॉस्ट भी आप ले सकते हो। इसी चीज़ को मैंने समझाया था। और टाइमिंग पीरियड जो है वो प्रीवियस ऑनर का लिया जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट मैंने आपको बताया कि मान लो आपको एज अ गिफ्ट कोई चीज़ दी गई, मैंने राम और हनुमान का एग्जाम्पल दिया था कि राम जी ने हनुमान जी को दिया, तो हनुमान जी के लिए अगर 47 के अंदर वो ट्रांसफ़र नहीं माना गया है, एग्जाम्पल लिया मैंने, तो अब as a gift stamp duty value अगर 50,000 से ज़्यादा है तो जो भी अमाउंट टैक्स पे भरना पड़ा हनुमान जी को, तो हनुमान जी के लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन उस असेट की वही होगी, cost of acquisition of asset वही होगी जिस पे उन्होंने टैक्स भरा है। दिस इज 49(4), ठीक है। इस चीज़ को हमने और डेप्थ में, आ, हनुमान जी और राम जी का एग्जाम्पल करके अदर सोर्स में कर रखा है, जब आप वो करेंगे आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद है concept number 7, treatment of slump sales, special case, FVC on unlisted share, FMV in a certain cases, advance money forfeited. Section 50B, special provision for computations of CAPIAL GAIN in case of a slump sale. ये कहता है कि कोई भी पर्सन अगर सोल्ड कर रहा है यूनिट या डिवीजन लम्प सम के अंदर, तो इसको हम स्लम्प सेल कहते हैं। इसमें हम असेट वाइज ट्रांसफ़र नहीं करते, इसमें हम यूनिट और डिवीजन वाइज ट्रांसफ़र करते हैं और CAPIAL GAIN कैलकुलेट करते हैं। कैसे करते हैं? सबसे पहले फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन हम ले लेंगे, लमसम कंसिडरेशन जो मिला ओवरऑल वो लेस करेंगे, कोई भी ट्रांसफर एक्सपेंसेस है वो, नेट कंसिडरेशन आ गया। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन हम इसमें नेट वर्थ लेते हैं और इंडेक्सेशन इसमें हम नहीं करते हैं, तो जो भी आएगा पीरियड के according short term CAPIAL GAIN या लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN कहलाएगा। नाउ नेटवर्थ कैसे आता है? नेटवर्थ का तरीका क्या है भैया? असेट है, डेप्रिशिएबल असेट है तो डब्ल्यू डी वी ले लो एज पर INCOME TAX. अगर कोई अदर एसेट है तो बुक वैल्यू ले लो, लाइबिलिटीज़ है कोई भी तो उसकी बुक वैल्यू ले लो, इनको लेस कर दो असेट को और लाइबिलिटी को, तो नेटवर्थ आ जाती है। फिर हमने दो तीन बातें और सीखी कि भैया रिवैल्यूएशन ऑफ असेट है तो उसको इग्नोर करना है, कोई अंडरटेकिंग है, कोई भी अंडरटेकिंग जिसको यूनिट या डिवीजन जिसको हम ट्रांसफर कर रहे हैं, अगर वो 3 साल से ज़्यादा होल्ड कर रखी है तो लॉन्ग टर्म माना जाएगा, 3 साल से कम है तो शॉर्ट टर्म माना जाएगा। उसके बाद हमने कहा कि देखो हमने एक टॉपिक पढ़ा था कैपिटल असेट में कि स्टॉक इन ट्रेड को हम कैपिटल असेट नहीं मानते, उसे हम पीजीबीपी में ट्रांसफर करते हैं, लेकिन अगर स्लम सेल के अंदर स्टॉक को ट्रांसफर किया जाएगा तो वो पीजीबीपी कंसीडर नहीं किया जाएगा। फिर एक छोटा सा क्वेश्चन हमने किया था स्टडी मैट का, वहाँ पे हमने सीखा था कि पेटेंट है 2018 की वैल्यू है और आज हम 2020 में डिवीजन ट्रांसफर कर रहे हैं, तो पहले उसे हम आज की वैल्यू पे लाएंगे तब जाके उसका ट्रांसफर करेंगे, ठीक है। इसके बाद 50 C special provision for full value of consideration. यहाँ पे कहा जाता है कि अगर कोई भी पर्सन ट्रांसफर कर रहा है लैंड और बिल्डिंग और जो भी वो कंसीडर कंसिडरेशन ले रहा है और स्टैम्प ड्यूटी की वैल्यू अगर इन दोनों के बीच का डिफरेंस 110 परसेंट तक है तक है अप टू यानी 110 परसेंट तक है, तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन आपका ही कंसिडरेशन माना जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर डिफरेंस कंसिडरेशन का और स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू का 110 परसेंट से ज़्यादा है तो फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन जो है वो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू मानी जाएगी। ये मैंने आपको समझाया था। इसके बाद मैंने आपको एक चार्ट बनवा दिया कि भैया असेसी जो है वो परेशान हो रहा है। मैंने आपको एग्जांपल दिया कि भैया सेल कंसिडरेशन एक लाख है, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू एक लाख पच्चीस हज़ार है, असेसी नाराज हो गया, वो चला गया इनकम टैक्स ऑफिसर के पास, बोल रहा है भैया मैं तो टैक्स नहीं भर रहा। तो उन्होंने क्या किया, वैल्यूएशन ऑफिसर को ये केस ट्रांसफर कर दिया। अगर वैल्यूएशन ऑफिसर एक लाख पच्चीस हज़ार को क्रॉस करके अगर ज़्यादा वैल्यू बताता है, लेट सपोज वन लाख थर्टी थाउजेंड बताता है, अगर उसने स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू से ज़्यादा वैल्यू बता दी तो हम स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू पे ही कहेंगे भैया फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन है, टैक्स दे दो। अगर मान लो वैल्यूएशन ऑफिसर ने स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू से कम वैल्यू बताई, लेट सपोज एक पच्चीस की जगह एक बीस या एक दस बताया, तो इस केस में फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन वो वैल्यू होगी जो वैल्यूएशन ऑफिसर ने रेफर की है। इसके ऊपर फिर हमने क्वेश्चन किया था। नाउ एक पॉइंट मैंने और लिखवाया आपको इसमें कि मान लो डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन लेंगे, डेट ऑफ एग्रीमेंट लेंगे, तो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जो होती है वो डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन की ही ली जाती है, लेकिन एग्रीमेंट की भी अगर आप ले सकते हो, केसेस है, अगर आपने एग्रीमेंट वाले दिन अकाउंट पे ही चेक या अकाउंट में डिमांड ड्राफ्ट या N F T, R T G S, I M P S, Bhim U P I या क्यू आर कोड के थ्रू आपने पेमेंट कर दी है तो ठीक है, आपकी डेट ऑफ एग्रीमेंट भी इस उस दिन की स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू भी कंसीडर की जा सकती है। इसके बाद भैया हम आगे बढ़े आई फिफ्टी सी पे। फिफ्टी सी ए ये कहता है capital gain in case of unquoted share या unlisted share. Quoted share listed share का मतलब होता है जो रिकॉग्नाइज स्टॉक रिकॉग्नाइज होते हैं स्टॉक एक्सचेंज पे, और अनलिस्टेड मतलब जो रिकॉग्नाइज नहीं है स्टॉक एक्सचेंज पे। इस केस में हमने क्या सीखा, in case of unlisted share unquoted share है, सेल प्राइस जो है वो अगर फेयर मार्केट वैल्यू से कम है तो हम फेयर मार्केट वैल्यू को ही फुल वैल्यू कंसिडरेशन मानते हैं। This is section fifty C A. इसके बाद है फिफ्टी डी, ये कहता है कि मान लो अगर आपका सेल कंसिडरेशन आप नहीं निकाल पा रहे हो या फिर डिटरमाइन ही नहीं कर पा रहे हो तो उस केस में फेयर मार्केट वैल्यू ही आपकी फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन हो जाती है। इसके बाद हम अगले केस पे एडवांस मनी फॉरफिटेड। तो इसको समझने के लिए हमने सबसे अच्छा तरीका समझा ये चार्ट बना के। हमने कहा कि मान लो कोई भी पैसा अगर आप ज़मीन बेचने के लिए ले रहे हो, बाद में आपने वो पैसा लौटाया नहीं, आपने जब्त कर लिया और किसी और बंदे को सेल कर ली, तो इसमें हमने सबसे पहली बात डेट की बात की है, फर्स्ट अप्रैल 2014। अगर ये एक अप्रैल 2014 से पहले फॉरफिट किया गया है और प्रीवियस ऑनर ने फॉरफिट किया तो इसको इग्नोर कर दोगे। प्रेजेंट ऑनर ने अगर फॉरफिट किया है तो उसकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से ये अमाउंट लेस हो जाता है इंडेक्सेशन करने से पहले। और अगर ये अमाउंट एक अप्रैल 2014 के बाद फॉरफिट किया गया है तो ये amount direct income from other source में टैक्सेबल होता है। ये हमने पढ़ा था। फिर उसके बाद हमने ये प्रोविज़न किया और ये यहाँ पे ख़त्म। इसके बाद हमने एक चीज़ सीखी जो आज तक हमने अभी तक रिवाइज किया, फोर्टी फाइव टू ए, ये कहता है transfer of security in a demat form. ये कहता है in case of demat security है तो हम यहाँ पे फीफो मेथड लगाते हैं कैपिटल गेन कंप्लीट करने के लिए।
दोस्तों हम कर रहे हैं एग्जेम्पशन इन CAPIAL GAIN। इसमें दो टाइप की एग्जेम्पशन होती है, एक एग्जेम्पशन होती है अंडर सेक्शन 10 और एक एग्जेम्पशन होती है सेक्शन 54, 54B, 54D, 54EC and F। सबसे पहले हमारे पास है एग्जेम्पशन अंडर सेक्शन 10। ये कहता है 1033 के अकॉर्डिंग कि 1964 यूनिट स्कीम के अंदर अगर आपके पास कोई यूनिट है और अगर आपने उसे ट्रांसफ़र किया तो हम इसे एग्जेम्प्ट कर देंगे। 1037 ये कहता है कि आपके पास एक अर्बन एग्रीकल्चर लैंड था, वो कंपलसरी एक्वायर्ड हुआ है बाय द गवर्नमेंट और गवर्नमेंट ने ही इसका कंसिडरेशन आपको पे किया है और आप कौन है, इंडिविजुअल या एच यू एफ हैं। आप या आपके माता पिता कम से कम 2 साल तक एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए इस ज़मीन को यूज़ कर रहे थे तो 1037 इसमें आपको एग्जेम्प्ट करवा देता है। इसके बाद है हमारे पास section list of section 54, 54B, 54D, 54EC and F। Section 54 कहता है profit on sale of property use for residence purpose. Assessee इसमें इंडिविजुअल या एच यू एफ के आएंगे। असेट आपकी रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी होनी चाहिए, CAPIAL GAIN आपका लॉन्ग टर्म होना चाहिए और असेट आपने क्या खरीदी है, आपकी अमेंडमेंट आई हुई है कि अगर आपके पास लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN 2 करोड़ तक का आया है तो आप 2 घर जो है ले सकते हैं प्रिस्क्राइब टाइम लिमिट के अंदर में। प्लस आपको ये सिखाया जा रहा है यहाँ पे कि पूरी ज़िंदगी में आप ये 2 हाउस प्रॉपर्टी का बेनिफिट दोबारा नहीं ले सकते। फिर आपको टाइम लिमिट बताई गई, टाइम लिमिट में यही सिखाया गया ट्रांसफ़र से 1 साल पहले आपने घर खरीदा हो या ट्रांसफ़र के 2 साल के बाद में आप घर खरीद रहे हो या फिर अगर आप कंस्ट्रक्शन करा रहे हो तो आपको 3 साल का पीरियड दिया जाता है। उसके बाद है CAPIAL GAIN अकाउंट स्कीम। ये कहता है आपसे कि आपको या तो आप अपनी हाउस प्रॉपर्टी खरीद लो या तो इस पैसे को CAPIAL GAIN अकाउंट स्कीम के अंदर जमा करा दो 31 जुलाई तक, और ये जो पैसा आप जमा करा रहे हो ये प्योरली 100% हाउस प्रॉपर्टी के पर्पज से ही यूज़ होगा। नेक्स्ट वो कहता है कि अगर ये पैसा मिस यूटिलाइज हुआ या अनयूटिलाइज हुआ तो जो भी हमने आपको एग्जेम्पशन दिया है वो विड्रॉ करवा लेंगे। Amount of exemption, CAPIAL GAIN, cost of new assets, purchase amount whichever is lower. Lock in period यहाँ पे कितना दे रखा है इन्होंने, 3 साल तक का दे रखा है कि हाउस प्रॉपर्टी 3 साल तक आप नहीं बेचेंगे। और अगर आपने इसे बेचा, ध्यान से सुनेगा, अगर आपने इसे बेचा तो हम आपकी, जब आप सेल कंसिडरेशन में से कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन लेस करते हैं तो उस कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन से जो हमने एग्जेम्पशन दी है उसे हम लेस करवा देंगे। फिर हमने एक बहुत अच्छा सा प्यारा सा क्वेश्चन देखा था क्लास के दौरान। नाउ वी हैव 54B। हमने यहाँ पे सबसे पहले तो ये देखा कि भैया ये भी exemption in urban agriculture land है और 1037 भी, uh, एग्जेम्पशन अंडर अर्बन एग्रीकल्चर लैंड है। दोनों में डिफरेंस क्या है, तो 1037 में कंपलसरी एक्विजिशन हुआ है और यहाँ पे 54B में असेसी अपनी मर्जी से सेल और परचेज कर रहा है। दोनों में सबसे बड़ा डिफरेंस यही है। इसके बाद एलिजिबल असेसीज में इंडिविजुअल एच यू एफ आते हैं। Transferred assets urban agriculture land है जो कि वो या उनके माता पिता, हिज पेरेंट्स, असेसी या उनके माता पिता जो हैं वो 2 साल तक उस पर एग्रीकल्चर पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे हो ट्रांसफर से पहले। CAPIAL GAIN short term CAPIAL GAIN, long term CAPIAL GAIN हो सकता है, लेकिन यहाँ पे असेसी जो है वो खरीदेगा ज़मीन, वो भी कृषि के लिए, चाहे वो अर्बन में खरीदे या रूरल में खरीदे। टाइम लिमिट दो साल का पीरियड दिया जाता है, दो साल में आपकी न्यू एग्रीकल्चर लैंड परचेज हो जानी चाहिए। इसके बाद C A G S C A G S scheme में आपको ये कहा जाता है कि एस एस सी ने अपना एग्रीकल्चर लैंड खरीद लिया हो, अगर नहीं खरीद पाया हो या खरीद पाया हो तो इकतीस जुलाई तक इस पैसे को वो capital gain capital gain account scheme में जमा करवा सकता है। और ये जो पैसा जमा करवाया जा रहा है ये एग्रीकल्चर लैंड पर्पस के लिए ही होना चाहिए यूटिलाइज। अगर ये मिस यूटिलाइज हुआ या अनयूटिलाइज हुआ तो एग्जाम्पशन दी गई विड्रॉ हो जाएगी। Amount of capital gain, capital gain में एग्जाम्पशन कैसे आएगी, तो CAPIAL GAIN और जो भी एग्रीकल्चर लैंड आपने लिया या फिर डिपॉजिट अमाउंट किया, which ever is lower allow कर देंगे। फिर हमने यहाँ पे ये देखा लॉक इन पीरियड यहाँ पे हम नहीं लगा रहे, हम ये कह रहे हैं कि मान लो उसने नई असेट खरीदी और वो रूरल एग्रीकल्चर लैंड है, और रूरल एग्रीकल्चर लैंड को तो हम कैपिटल असेट ही नहीं मानते हैं, तो उसको तीन साल या दो साल में कभी भी ट्रांसफर करेगा उस पर CAPIAL GAIN नहीं आएगा। ये हमने यहाँ पे सीखा था। उसके बाद fifty four D exemption for compulsory acquisition of industrial land और बिल्डिंग। यहाँ पे जो लैंड और बिल्डिंग है वो इंडस्ट्रियल होनी चाहिए, एलिजिबल एसएससी, ऑल एसएससी यहाँ पे आते हैं। ट्रांसफर असेट्स में industrial and land and building होनी चाहिए जो कि एसएससी ऑलरेडी दो साल से यूज़ कर रहा हो। CAPIAL GAIN और transfer asset short term and long term होनी चाहिए। एसएससी को क्या खरीदना है, एसएससी दोबारा से इंडस्ट्रियल लैंड एंड बिल्डिंग ही खरीदेगा। टाइम लिमिट है भैया तीन साल। जब आपको गवर्नमेंट से पैसे मिल जाएंगे, जब आपको रिसिप्ट ऑफ कंपनसेशन हो जाएगा, उसके बाद आपको तीन साल दिए जाएंगे लैंड एंड बिल्डिंग इंडस्ट्रियल खरीदने के लिए। CAPIAL GAIN अकाउंट स्कीम में आप इस पैसे को जमा करा सकते हो। अगर आप इसे इकतीस जुलाई तक यूज़ नहीं कर पाए हो तो ये पैसा solely industrial and industrial land and building के लिए यूज़ होगा। अगर ये मिस यूटिलाइज हुआ या अनयूटिलाइज हुआ तो जो एग्जाम्पशन लिमिट आपको दी गई थी वो हम विड्रॉ कर देंगे। Amount of exemption, CAPIAL GAIN और कॉस्ट ऑफ न्यू असेट जो कि इंडस्ट्रियल लैंड एंड बिल्डिंग है या फिर डिपॉजिटेड अमाउंट है, विच एवर इज लोअर यहाँ पे लिया जाता है। लॉक इन पीरियड भैया इंडस्ट्रियल लैंड एंड बिल्डिंग जो है वो तीन सालों तक आप इस लैंड एंड बिल्डिंग को ट्रांसफर नहीं करोगे, और अगर आपने ऐसा किया तो भैया हम एग्जाम्पशन आपकी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में से लेस करवा देंगे। ओके, नाउ इसके बाद फिर हमने एक एग्जाम्पल किया था बहुत अच्छा सा, ताकि हमें कॉन्सेप्ट समझ में आए। नाउ फिफ्टी फोर ई सी ये कहता है कि कोई भी एसएससी है, उसने land building, land and building इनको ट्रांसफर किया और भाई साहब आपको क्या हुआ है, लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN हुआ है। यहाँ पे हम कह रहे हैं कि आप पैसे से कुछ खरीदो मत, आप बॉन्ड ले लो, आप एन एच ए आई का बॉन्ड ले लो, आर ई सी एल का बॉन्ड ले लो, पी एफ सी एल का बॉन्ड ले लो, आर एफ सी एल का बॉन्ड ले लो, और इसकी फुल फॉर्म कहें तो national highway authority in India के बॉन्ड ले लो, रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड के बॉन्ड ले लो, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड के बॉन्ड ले लो, इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन के बॉन्ड ले लो। टाइम लिमिट आपको दी जा रही है छः महीने की, भैया जैसे ही ट्रांसफर हुआ उसके छः महीने में आपको ये बॉन्ड ले लेने हैं। यहाँ पे सी ए जी एस स्कीम जैसा कोई भी प्रोविजन अप्लीकेबल नहीं है। Amount of exemption, CAPIAL GAIN और cost of bond whichever is lower जो होगा वो आप ले सकते हो। मैक्सिमम अमाउंट यहाँ पे पचास लाख का है। लॉक इन पीरियड के लिए कहा गया है कि भैया पाँच सालों तक आप ये बॉन्ड ट्रांसफर नहीं करेंगे, ना तो इसे कन्वर्जन कराएंगे पैसों में, मनी में। अगर आपने ऐसा कराया तो लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN हो जाएगा उसी साल में जिस समय आप या तो ट्रांसफर कर रहे हो या कन्वर्जन टू मनी कर रहे हो पाँच साल से पहले। इसके बाद हमारे पास आया fifty four F, exemption for any long term capital asset. यहाँ पे एलिजिबल एसएससी इंडिविजुअल या एच यू एफ ही है। यहाँ पे इंडिविजुअल और एच है। यहाँ पे कहा जा रहा है आपसे कि भैया आपने क्या किया, कोई भी long term capital asset transfer की रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी नहीं होनी चाहिए क्योंकि वो ऑलरेडी 54 में कवर्ड है। तो यहाँ पे CAPIAL GAIN जो हो रहा है वो ट्रांसफर असेट पे हो रहा है आपको, और वो भी लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN है। लॉन्ग टर्म कैपिटल असेट पे लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN हुआ है आपको, और आपको हम प्रोविजन देते हैं कि आप एक रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। टाइम लिमिट क्या है भैया, वही है कि भैया परचेज जैसे ही ट्रांसफ़र हुआ, आप एक साल पहले परचेज ऑलरेडी कर चुके हो या दो साल के अंदर कर लोगे या कंस्ट्रक्शन करा रहे हो तो तीन साल में आपका कंस्ट्रक्शन रेडी हो जाना चाहिए। इसके बाद CAPIAL GAIN अकाउंट स्कीम की ये पैसा जो है आप हाउस प्रॉपर्टी के लिए करोगे एक्वायर, अगर नहीं कर पा रहे हो तो CAPIAL GAIN अकाउंट स्कीम में इकतीस जुलाई तक जमा करवा दीजिए और ये पैसा पूरा पूरा हाउस प्रॉपर्टी के पर्पज यूज होगा। अगर ये मिस यूटिलाइज हुआ, अनयूटिलाइज हुआ तो एग्जाम्पशन जो भी आपको दी गई है वो विड्रॉ हो जाएगी। फिर एग्जाम्पशन लिमिट में बात किया गया, अगर ये नेट कंसिडरेशन पूरा यूज हो जाता है तो एग्जाम्पशन लिमिट फुल ले लो आप। अगर ये पार्टली होता है तो भैया इस केस में फॉर्मूला लगाएंगे long term CAPIAL GAIN multiply में कॉस्ट ऑफ न्यू असेट या फिर डिपॉजिटेड अमाउंट अपॉन में net consideration. Lock in period sir यहाँ पे तीन साल का दिया गया है। अगर तीन साल के अंदर आपने इसे ट्रांसफर किया तो जब भी आप इसे ट्रांसफर करोगे उसी साल में जो पैसा मिला है उसे हम full long term CAPIAL GAIN मान लेंगे। उसके बाद कहा गया कि भैया आपके पास जब आप ये करने जा रहे हो इस प्रोविज़न को तो आपके पास सिर्फ एक घर होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और जब तक आपकी टाइम लिमिट चल रही है तीन साल की, तब तक आपके पास कोई दूसरा घर भी नहीं होना चाहिए। मतलब यही दो टोटल मिला के घर होने चाहिए। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं tax rate under CAPIAL GAIN, हमारा कॉन्सेप्ट नंबर टेन है और इसमें सबसे पहले हमारे पास section one hundred twelve A, tax and long term CAPIAL GAIN on a certain assets applicable from previous year eighteen nineteen and assessment year nineteen twenty. ये कहता है कि लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN लगता है जब आप ट्रांसफर करते हैं equity share, equity oriented units, units of business trust. सबसे पहले ये कहता है in excess of one lakh shall be taxable at the rate ten percent. क्या कहता है, long term CAPIAL GAIN transfer of किस पे सर, इक्विटी शेयर के और इक्विटी ओरिएंटेड यूनिट्स के और यूनिट ऑफ बिजनेस ट्रस्ट के। कहता है इन एक्सेस ऑफ वन लाख, क्या कहता है ये, इन एक्सेस ऑफ वन लाख कि एक लाख तक तो हम माफ कर देंगे और बचे हुए पे टेन परसेंट आपको टैक्स देना पड़ेगा अगर फॉलोइंग कंडीशन सेटिस्फाई होती है। पहली कंडीशन है कि एस टी टी आपके एक्विजिशन और ट्रांसफर पे पे होना चाहिए ऑन इक्विटी शेयर और एस टी टी पेड होना चाहिए transfer of equity oriented and business trust पे। सबसे पहला नोट हमने लिखा कि रिबेट एटी सेवन ए अलाउ नहीं होता है। इसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं इसमें तो सेकंड हमने ये लिखा कि अगर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालनी है तो सेक्शन वन हंड्रेड ट्वेल्व ए अगर अप्लाई होता है तो आपको फर्स्ट फैब टू थाउजेंड एटीन की कैलकुलेशन चेक करनी होगी। हायर ऑफ स्टेप वन और टू आएगा। स्टेप वन है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, स्टेप टू है लोअर ऑफ एफ एम वी और सेल वैल्यू। तो जो लोअर ऑफ होगा वो स्टेप टू हो जाएगा, फिर स्टेप वन हो जाएगा, दोनों में जो हायर होगा वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद हमने कहा डिडक्शन अंडर eighty C to eighty U आपको नहीं मिलेगी। उसके बाद हमने कहा कि लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN अगर अराइज होता है रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज के केस में और ये जो रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज है ये सिचुएटेड है या लोकेटेड है इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर पे। तो अगर ये हमें जो फॉरेन करेंसी दे रहे हैं रिसीव्ड और रिसीवेबल, अगर ये फॉरेन करेंसी है और इन्होंने एस टी टी पे नहीं किया है तो भी इन्हें कंसेशनल रेट टेन परसेंट दिया जाएगा। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं तो हमें आया अगला पॉइंट कि हम एफ एम वी कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो भैया अगर ये रिकॉग्नाइज है स्टॉक एक्सचेंज पे तो फेयर मार्केट वैल्यू चेक कर लेंगे इकतीस जनवरी दो हज़ार अट्ठारह की, और हाईएस्ट जो प्राइस कोटेड होगा वो हम चेक करेंगे। और इसमें एक बात और ध्यान देनी है कि मान लीजिए इकतीस जनवरी दो हज़ार अट्ठारह की वैल्यू आपको नहीं मिल रही तो उसके प्रीवियस इमीडिएटली कोई भी जो डेट होगा, इकतीस से पहले तीस, उनतीस, अट्ठाईस, सत्ताईस, छब्बीस, जो भी होगा, जिस समय भी स्टॉक एक्सचेंज होगा उस समय की हायर वैल्यू उस डे की हम ले लेंगे। अगला है कि अगर यूनिट या शेयर लिस्टेड ही नहीं है तब क्या करेंगे, तो हम इस केस में नेट एसेट वैल्यू ऑफ इकतीस जनवरी दो हज़ार अट्ठारह लेते हैं। एक केस और हो सकता है कि भैया जो शेयर है वो लिस्टेड नहीं है इकतीस जनवरी दो हज़ार अट्ठारह को, बट लिस्टेड थे ट्रांसफर की डेट पे, तो इस केस में हम कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन को डिवाइड करेंगे एक्विजिशन के सी आई आई से और मल्टीप्लाई करेंगे सत्रह अट्ठारह के टू हंड्रेड सेवेंटी टू के सी आई आई से, ठीक है सर। इसके बाद सिक्स नोट हमने ये लिखा था कि इंडेक्सेशन बेनिफिट आपको यहाँ पे नहीं मिलता। फिर है one hundred triple A, triple one A है आपके पास, एक सौ ग्यारह ए, ट्रिपल वन ए। ये क्या कहता है कि short term capital gain in case of certain assets है, सेम जो आपने वन हंड्रेड ट्वेल्व में पढ़ा वही है, that is equity share, equity oriented units, unit of business trust. इसमें पंद्रह परसेंट का टैक्स आपको देना पड़ता है अगर एस टी टी आपने पेड कर रखा है तो। अगर आपने एस टी टी सेल पे पे किया है तो आपको पंद्रह परसेंट का टैक्स यहाँ पे देना पड़ता है, इसलिए कहा जाता है long term is more beneficial. Now section one hundred twelve ये कहता है कि हम एक सौ बारह ए और एक सौ ग्यारह ए की बात नहीं कर रहे। अगर शॉर्ट टर्म CAPIAL GAIN है तो normal tax rate slab rate से आप देंगे, और लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN है और ये कैसा है सर, one hundred twelve A one hundred eleven A नहीं लग रहा है, तो यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट ऑफ टैक्स आप भरने वाले हैं। Provision of proviso of section one hundred twelve है आपके पास, मोस्ट वैल्यू ये प्रेफरेंस के लिए जाता है क्योंकि बाकी लिस्टेड सिक्योरिटी के बारे में पढ़ चुके हैं। In case of long term capital gain on listed security other than units and zero coupon bond, ये कहता है भैया हम टैक्सेशन कर देंगे आपको, डोंट वरी। अगर विदाउट इंडेक्सेशन लोगे तो टेन परसेंट का रेट लगेगा, अगर विद इंडेक्सेशन लोगे तो ट्वेंटी परसेंट का लगेगा, विच एवर इज जो लोअर आपको बेनिफिशियल लगे आप ले सकते हैं। फिर हमने एक नोट लिखा कि deduction under eighty C to eighty U आपको यहाँ नहीं मिलती, कहाँ का नहीं मिलती, लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN one hundred twelve पे, वन हंड्रेड ट्वेल्व ए पे, short term capital gain triple one A पे। इसके बाद हमने बात की benefit of basic exemptions, again long term capital gain one hundred twelve, one hundred twelve A and short term capital gain triple one A. ये कहता है कि मान लीजिए कोई रेसिडेंट इंडिविजुअल या एच यू एफ है, उसके पास बैलेंस नॉर्मल टैक्सेबल इनकम है और उसकी बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट अभी एग्जॉस्ट नहीं हो पाई है, खत्म नहीं हो पाई है, तो जो भी अनयूटिलाइज बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है वो एडजस्ट करवा सकता है लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN से and short term capital gain से। और इसका प्रोसीजर क्या रहेगा, सबसे पहले वो लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN ट्वेंटी परसेंट वाले से एडजस्ट कराएगा, फिर वो short term capital gain triple one A वाले से एडजस्ट कराएगा, फिर जो बच जाता है वो लॉन्ग टर्म CAPIAL GAIN one hundred twelve A से एडजस्ट करवाएगा। Okay now my dear friend, इसके ऊपर फिर हमने क्वेश्चंस किए, बहुत सारे क्वेश्चन किए, क्वेश्चन किए, क्वेश्चन किए, क्वेश्चन किए।
और इसके बाद हमारे पास अगला प्रोविज़न आता है, ये ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं 55(2 के अंदर, कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन के नोट में हमने ऑलरेडी पढ़ लिया था, लेकिन फिर भी मैं एक बार बता देता हूँ। अगर 1 अप्रैल 2001 में आप फेयर मार्केट वैल्यू ले जा रहे हैं, लेने जा रहे हैं, तो आप लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो वैल्यू कभी भी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू को क्रॉस नहीं करेगी। ये ऑलरेडी हमारा पढ़ा हुआ है, जस्ट रिपीटेशन है। इसके बाद हमने नोट 2 पढ़ा, relief from higher surcharge of 25% and 37%। ये कहता है कि individual H U F, A O P, B O I, A G P है। इसके बाद ये कहता है कि सरचार्ज आपको जो लगेगा long term capital gain 112 A पे, short term capital gain triple one A पे और डिविडेंड इनकम पे मैक्सिमम 15% का लगेगा। बाकी अगर रह जाती है कोई income, other income, normal income, तो उस पर आपको नॉर्मल सरचार्ज पे करना पड़ेगा। इट मीन्स 25% और 37% not applicable on tax calculated on long term capital gain 112 A, short term capital gain triple one A and dividend income. Okay, now my dear friend, इसके बाद हमने इस पर एग्जाम्पल्स किए और फिर इस कॉन्सेप्ट को पूरा समझा। इसके बाद मैंने दो चीज़ें बताई, एक हंड्रेड, वन हंड्रेड फिफ्टीन क्यू बी और क्यू सी है। वो कहता है कि अगर अप्लीकेबल मंथ के 15 डे तक आप, मतलब 15 तारीख तक, अप्लीकेबल मंथ के 15 तारीख तक अगर आप टैक्स नहीं भरते हो तो आपको असेसी इन डिफॉल्ट माना जाएगा और आपको 1% पर मंथ के हिसाब से इंटरेस्ट देना पड़ेगा गवर्नमेंट को। इसके बाद हमने एक लास्ट कॉन्सेप्ट यहाँ पे देखा, reference to valuation officer. Valuation officer को लगता है कि फेयर मार्केट वैल्यू आपने जो बताई है वो गलत बताई है, तो असेसिंग ऑफिसर जो है वैल्यूएशन ऑफिसर को वैल्यूएशन के लिए रेफर कर सकता है। लेकिन दो चीज़ें उसे चेक करनी पड़ेगी। पहला कि उसको ये लगना चाहिए कि 25,000 का तो डिफरेंस है ही है, या कम से कम 15% इसने वैल्यू जो है वो डाउन बताई है। विच एवरेज जो लोअर होगा वो लगना चाहिए, ओपिनियन होना चाहिए असेसिंग ऑफिसर का फॉर द असेसी। या फिर ऐसी सर्कमस्टांसेस हैं कि असेसिंग ऑफिसर को लग रहा है कि भैया हमें वैल्यूएशन ऑफिसर की हेल्प ले लेनी चाहिए। ठीक है, इसी के साथ topic close. Wish you all the best and God bless you.